दोस्तों, बिग बॉस के सीजन 14 के लाइव फीड में इस समय घर के अंदर रुबीना दिलैक और Arshi खान का झगड़ा रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। दोनों ही कंटेस्टेंट का ये झगड़ा काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है और अब तो इस कदर बढ़ गया है जहां पर ये दोनों ही सदस्य एक दूसरे की औकात को लेकर बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। दरअसल दोस्तों, इन दोनों के झगड़े में Abhinav शुक्ला भी अब कूद पड़े हैं, जहां पर Abhinav शुक्ला ने Arshi खान को सबक सिखाने के लिए एक ऐसी चाल चली है जिसे देखकर आपकी भी हंसी छूट जाएगी। दरअसल दोस्तों, रुबीना दिलैक पर Arshi खान काफ़ी ज़्यादा चिल्ला चोट कर रही थी, जिसकी वजह से Abhinav शुक्ला इस लड़ाई में बीच में कूद पड़े और Arshi खान को जवाब देने लगे। इसी बीच दोस्तों, Arshi खान रुबीना को छोड़कर Abhinav शुक्ला के ऊपर आ धमकी और वो Abhinav को सुनाते हुए कहने लगी कि ये तो हमेशा अपनी पत्नी के पीछे छुपा रहेगा और इसी का पक्ष लेता रहेगा, जबकि दूसरी औरतों की तो ये बेइज्जती करता रहता है। इस लड़ाई के दौरान दोस्तों, Abhinav शुक्ला जैसे जैसे अपने कदम आगे बढ़ा रहे थे, वैसे वैसे ही Arshi खान उनके पीछे पीछे चलने लगी, जिसे देखने के बाद में Abhinav शुक्ला ने एक ऐसी चाल चली। दरअसल Abhinav शुक्ला बाहर गार्डन एरिया में घूमने लगे, जिसके बाद दोस्तों Arshi भी Abhinav के पीछे पीछे दौड़ने लगी। इस पर Abhinav ने Arshi का मजाक बनाते हुए कह दिया कि आजा मैं तेरी जॉगिंग करवा देता हूँ और ऐसे ही मेरे पीछे पड़ी रहे। खैर दोस्तों, Abhinav शुक्ला का ये तरीका तो वाकई काफ़ी पसंद आया। फिलहाल ये तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए और यदि आप भी रुबीना और Abhinav की जोड़ी के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।